Hi guys, welcome to my YouTube channel. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज हम लोग dca का 14 नंबर क्लास, 14 नंबर क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। दोस्तों आज हम चार्ट के बारे में डिटेल्स डिस्कस करने वाले हैं, तो आइए स्टार्ट करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ऑलरेडी मेरा खुला हुआ है। हमें यहाँ से चार्ट बनाने के लिए आज डिज़ाइन सीखना है। दोस्तों एक्चुअली में चार्ट होता क्या है, तो जो आपका नंबर टेक्स्ट फॉर्म होता है उसको पिक्चर्स फॉर्म में कन्वर्ट करता है चार्ट ऑप्शंस, और इससे जो होता है कि ज़्यादातर रिपोर्टिंग में हम इसका इस्तेमाल करते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए। तो ये जहाँ पे परचेज और सेल्स का ट्रांजेक्शन्स या कोई भी ट्रांजेक्शन्स का आपको वर्क होता है, वहाँ पे हम लोग चार्ट का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं। जैसे मैच वगैरह में भी देखते होंगे कि रन वगैरह बताने के लिए चार्ट का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये चार्ट जो है कि आपको टेक्स्ट फॉर्म को पिक्चर्स फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। इससे माइंड जो है कि तुरंत टेकअप करता है कि हाँ इसमें हुआ क्या है, तो तुरंत आपको देखने से ही समझ में आ जाता है कि एक्चुअली में हुआ क्या है। तो आइए हम एक स्टॉक रिपोर्ट बनाएंगे जिसका हम चार्ट डिज़ाइन करेंगे। तो चार्ट पे आपको क्लिक करना है सिंपल सा। दोस्तों चार्ट पे अगर आप क्लिक करते हैं तो चार्ट भी बहुत प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पे जैसे लाइन चार्ट है आपका, ये फर्स्ट तो कॉलम चार्ट है जो डिज़ाइन आपको दिख रहा है। दोस्तों इसी में आपको लाइन चार्ट मिल जाता है जो लाइन खींची हुई होती है, एक पाई चार्ट मिल जाता है, एक बार चार्ट मिल जाता है, एक एरिया सरफेस मिल जाता है आपको, एक एक्स वाई चार्ट मिल जाता है, एक स्टॉक चार्ट मिल जाता है आपका, एक सरफेस है, एक रडार है और एक कैम्बो है। तो इस तरह से बहुत प्रकार के चार्ट मिल जाएंगे। हालांकि हम इसमें दो तीन चार्ट आपको डिज़ाइन करके बताने वाले हैं, बाद बाकी हम इस तरह का आपको डिज़ाइन बता देंगे कि आप खुद से भी सारे चार्ट को खुद से बना सकते हैं। तो आपको करना क्या है कि कॉलम चार्ट पे क्लिक करना है। कॉलम चार्ट पे क्लिक करने के बाद इसमें हमको तीन तीन छः एक सात कॉलम का डिज़ाइन दिख रहा है। हम फर्स्ट वाले कॉलम को ही डिज़ाइन कर लेते हैं। इसमें क्या है, कोई मोटा है, कोई पतला है, कोई डॉटेड है, कोई कोई दूसरा ही टाइप का है थ्री डी में। तो इस तरह से बहुत सारे चार्ट का डिज़ाइन है। तो हम फर्स्ट ही कॉलम चार्ट को डिज़ाइन करके और ओके करते हैं। जैसे ओके करेंगे दोस्तों, ये मेरे पास एक छोटा सा बॉक्स खुल करके आएगा इस तरह का। तो यहाँ पे बोलेगा आपको रिपोर्ट बनाने के लिए। ये हालांकि चार्ट के लिए एक एक्सेल बॉक्स है। तो यहाँ पे आपको बनाना है चार्ट का डिज़ाइन इस वाले खंड में। तो ये वाला खंड में जो कुछ भी लिखा हुआ है हम इसको ख़त्म करेंगे। ख़त्म करने के बाद हम रिपोर्टिंग यहाँ पे बनाना तैयार करेंगे। तो चलिए हम रिपोर्ट बनाते हैं जिसमें एक स्टॉक लिखते हैं, एस टी ओ सी के, मतलब नेम ऑफ आइटम हो जाता है। टैब से हम आगे बढ़ सकते हैं या कीबोर्ड का राइट एरो की भी प्रेस कीजिएगा तो आप आगे बढ़ जाइएगा। क्यू टी वाई, दोस्तों क्यू टी वाई का मतलब होता है क्वांटिटी, तो यहाँ से हम क्वांटिटी लिख लेते हैं। उसके बाद हम टाइप कर लेते हैं यहाँ पे रेट, और रेट के बाद हम टाइप कर लेते हैं आगे जा कर के अमाउंट। ये मेरे कुछ लिस्ट हो गए जिसमें सामान का नाम हम टाइप करते हैं। एक रीन है, एक डॉव है, एक लॉक्स है और एक D E T O L.
डिटॉल है, एक M A R G O Margo है। सपोज़ मान लिया जाए इतने मेरे सामान है, हम इसमें नंबर ऑफ़ क्वांटिटी डाल लेते हैं कि कितना पीस कोई सामान खरीद रहा है, उसकी लिस्ट ये रही, राइट। अब दोस्तों मुझे अमाउंट डालना है कि अमाउंट कितनी है, तो अमाउंट ये 25 के रेट से, ये आपको 22 के रेट से, ये आपको 19 के रेट से और ये आपको 24 के रेट से और ये आपको 18 के रेट से। फॉर एग्जांपल्स अब मान लिया जाए मुझे अमाउंट निकालनी है तो ये एक्सेल का सीट होता है, यहाँ पे हम फार्मूला लगा सकते हैं। तो फार्मूला लगाने के लिए यहाँ पे कर्सर रखेंगे, इक्वल टू टाइप करेंगे और इकतालीस वाले ये जो क्वांटिटी का कॉलम है इसमें क्लिक कर देना है, कीबोर्ड से गुना का सिंबल देना है और फिर इसमें क्लिक करके इंटर कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप इंटर करेंगे यहाँ पे अमाउंट आ जाएगा। तो आपको बारी बारी से सबको भी नहीं करना है, इसमें कर्सर रखना है, कॉर्नर पे ले जाना है कर्सर और ऐसा प्लस बनेगा तो लेफ्ट क्लिक के साथ आपको ड्रैग करना है इसको, ऐसे नीचे की तरफ खींच लीजिएगा तो सबका ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर दोस्तों खींचने में परेशानी हो रही है तो आप यहाँ पे रहते हुए इस पर डबल क्लिक सिर्फ कर दीजिएगा तो ऑटोमेटिक लेफ्ट वाला डबल क्लिक तो ऑटोमेटिक फिल हो जाता है। तो ये डिज़ाइन आपका बन गया। अब इसकी ज़रूरत नहीं है, ये चार्ट यहाँ पे कन्वर्ट हो गया आपका। अब इसको क्या करना है, आपको यहाँ से कट करके हटा देना है। तो ये चार्ट यहाँ पे दिखने लगेगा। कलर्स वगैरह करने हैं तो आप कलर यहाँ से कर सकते हैं, बहुत सारे कलर्स और डिज़ाइन आपको दिख रहे हैं तो यहाँ से कलर कर सकते हैं। आप यहाँ पे भी कलर बहुत सारे हैं, जिस कलर्स में चेंज करना चाहते हैं चेंज कर सकते हैं। लेआउट को बदल सकते हैं, जो मैंने बताया कि अलग-अलग लेआउट जो है उन लेआउट को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, यानी बदल सकते हैं। जैसा भी लेआउट आपको अच्छा लग रहा है वो लेआउट रख लेते हैं। इसकी साइज़ को थोड़ी सी और हम यहाँ से इंक्रीज़ भी कर सकते हैं अगर हम इंक्रीज़ करना चाहें तो। इसको मूव करके कहीं पे भी उठा करके भी डाल सकते हैं। तो मूवमेंट का भी पोजीशन दिया हुआ है कि आप इसे मूव कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों प्लस का भी ऑप्शन दिया हुआ है कि यहाँ से अगर डिज़ाइंस वगैरह बढ़ाना होता है तो आप आसानी से सारे डिज़ाइंस को बढ़ा करके हर एक चीज़ को आप यहाँ पे वॉच कर सकते हैं, देख सकते हैं। ब्रश का भी यहाँ पे सिंबल दिया हुआ है, कलर्स का भी ऑप्शन है, जो कलर करना चाहते हैं आप यहाँ से भी कर सकते हैं और फिल्टरिंग भी दिया हुआ है जिससे आप फिल्टरिंग इसको कर सकते हैं। अब दोस्तों ये स्विच अगर पसंद नहीं आए तो स्विच यहाँ से आप बदल भी सकते हैं। स्विच पे क्लिक करके आप स्विच भी यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हैं ऑब्जेक्ट पे क्लिक करके। अब दोस्तों इस चार्ट के टाइप को भी बदल सकते हैं आप यहाँ से, जैसे ये टाइप रखना है आपको ओके करेंगे तो उसी टाइप में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर आपको ये टाइप रखना है तो इसको सेलेक्ट करके ओके करेंगे, इस टाइप में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जिस टाइप में आपको चार्ट को कन्वर्ट करना चाहते हैं वो आसानी से आप यहाँ से कन्वर्ट भी कर सकते हैं। तो ये रहा टॉपिक आपका कॉलम चार्ट का। अब चलिए हम लोग इसी में पाई चार्ट बना करके देखते हैं। इसके लिए इंसर्ट में जाना है, फिर से आपको चार्ट पे क्लिक करना है, लाइन चार्ट पे जाना है या पाई चार्ट बनाना है तो पाई चार्ट पे जाइए। तो कोई भी एक चार्ट हम फिर से एक और बना लेते हैं, तो जैसे लाइन चार्ट ही बना लेते हैं। ये लाइन के इतने सारे डिज़ाइन हम फर्स्ट लाइन को सेलेक्ट करके ओके करते हैं। फिर से वही बॉक्स खुलेगा। बॉक्स खुलने के बाद हमें यहाँ पे डिज़ाइन को तैयार करना है। तो दोस्तों हम इसको जो भी लिखा हुआ है इसमें वर्ड है इसको हम डिलीट करते हैं और इसमें हम टाइप करेंगे स्टॉक। टाइप करने के बाद मैं यहाँ पे टाइप करूँगा क्वांटिटी। सेम चीज़ मुझे बनाना है, रेट और अमाउंट।
अब क्या करना है, यहाँ पे मुझे कुछ सामान के नाम लिख लेने हैं, जैसे रीन इंटर करते हैं, डॉफ और एक लॉक्स। क्वांटिटी अपने मन से डाल लेते हैं, जो भी हमें क्वांटिटी डालनी होती है, और रेट भी हम यहाँ से टाइप कर लेते हैं। देन अमाउंट निकालने के लिए हम फार्मूला लगा लेते हैं इक्वल टू, और इसमें गिने गुना करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक इसका नाम आ जाएगा बी टू, गुना का सिंबल देंगे और इसमें क्लिक करेंगे इसका नाम सी टू, इंटर करेंगे ऑटोमेटिक अमाउंट यहाँ पे दिखाई देने लगेगा। डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ से ऑटोमेटिक ये फिल हो जाएगा। आप कॉर्नर पे लाना है कर्सर और यहाँ से आपको डबल क्लिक करना है। इसमें कर्सर रख करके ये लाइनिंग है, थोड़ा सा दिक्कत कर रही है, अगर दिक्कत कर रही है तो लाइनिंग को थोड़ा सा आप साइड भी कर सकते हैं या इसे डिलीट भी कर सकते हैं आप लाइनिंग को, जो आपको ये वाला लाइनिंग दिख रहा है। तो ये अमाउंट मुझे यहाँ पे दिखाई देने लगता है इस तरह से कुछ डिज़ाइन में, लेकिन हम इसको कट करके हटा देते हैं और ये डिज़ाइन मुझे अगर समझ में नहीं आ रहा है तो इसे हम यहाँ पे चेंज करने का भी ऑप्शंस बहुत सारा दिया हुआ है। चेंज चार्ट में जा कर के हम डिज़ाइंस को यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं इस तरह से। ओके करते हैं। दोस्तों फिर भी ये डिज़ाइन मुझे ज़्यादातर समझ में नहीं आ रहा है, तो यहाँ सेलेक्ट डाटा का ऑप्शंस दिया हुआ है। कलर्स वगैरह करने होते हैं तो यहाँ से जा कर के आप कलर को चेंज कर सकते हैं, अपने हिसाब से यहाँ से कलर कर सकते हैं। ये टोटली अमाउंट का दिखा रहा है और ये टोटली आपका जो स्टॉक आइटम है वो दिखा रहा है। यहाँ से प्लस का सिंबल है, यहाँ से आप चार्ट को बढ़ा भी सकते हैं। तो दोस्तों ये चार्ट में हमने दो चार्ट आपको बना करके दिखाया, कॉलम और लाइन। इसी तरह से आपको पाई, वार, एरिया, एक्स वाई, उसके बाद स्टॉक, सरफेस, रडार और कॉम्बो सबको एक बार बना करके और यहाँ से ट्राई कर लेना है, आपको एक बार देखना है और ख़ुद से आपको डिज़ाइंस को यहाँ से तैयार करना है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।